हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे एरे की। तो आखिर एरे होता क्या है? आपको भी लगता हो बहुत टिपिकल सी चीज़ है, पता नहीं क्या है एरे। ये एरे बहुत सिंपल सी चीज़ होती है, ठीक है, जिसके अंदर हमारे लूप्स के थ्रू नॉर्मली हम उसकी वैल्यूज़ को मतलब अपडेट करते हैं, डिलीट करते हैं, उसके साथ मतलब थोड़ी बहुत चेंजेस करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बताऊं एग्जांपल लूँ यहाँ पर, जैसे कि मैं हर बार लेता हूँ, यहाँ पर हम हर बार एक वेरिएबल डिक्लेयर करते थे और वेरिएबल में कोई भी वैल्यू दे दी, फॉर एग्जांपल वन दे दी, ठीक है। तो यहाँ ए ना समझकर आप एक चीज़ समझिए, आईडी, आईडी। और अगर मैं एग्जांपल लूँ यहाँ पर, अगर मेरी कोई छोटी सी कंपनी है और छोटी सी कंपनी के अंदर मैं अपने एम्प्लॉयज़ की सबकी आईडी सेव करना चाहूँगा, तो क्या मैं हर बार नया नया मतलब वेरिएबल बनाऊंगा? आईडी टू इक्वल टू कुछ है, उसके बाद int ID three equal to फिर कुछ है। तो आपको लगता है ये अच्छी प्रैक्टिस है? नहीं। तो इसी चीज़ को ओवरकम करने के लिए हमारा एरे होता है। इसी चीज़ को ओवरकम करने के लिए हमारा एरे होता है। और एरे को डिक्लेयर हम किस तरह करेंगे? डिक्लेयर करने के लिए बस कुछ नहीं करना होता। फॉर एग्जांपल अगर हम हमारे एम्प्लॉयज चार हैं तो डेट मीन्स हमें चार आईडी देनी है, तो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम फोर लिख देंगे। डेट मीन्स कि आईडी के अंदर, आईडी एक कंटेनर है, कंटेनर के अंदर भी चार छोटे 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 कंटेनर रख गए हैं, चार छोटे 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 कंटेनर हैं, और जिनकी जो प्लेसेस है वो है ज़ीरो वन टू थ्री। और ये ज़ीरो वन टू थ्री है ना, इसी की मदद से हम एरे की प्लेसेस को मतलब एक्सेस करेंगे, वहाँ इंसर्ट करेंगे और उन वैल्यूज को उठाएंगे। इसमें दो ही चीज़ होती हैं, दो चीज़ होती हैं। देखो इसमें, इसमें दो चीज़ होती हैं। अब सबसे पहला इंसर्शन, मतलब कि अपने एरे के अंदर वैल्यूज को इंसर्ट करना। और वैल्यूज इंसर्ट करने के लिए हमारे पास भी हमारे दो मेथड्स होते हैं। इंसर्शन के लिए हमारे होते हैं दो मेथड्स। पहला जो मेथड हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा डायरेक्ट मेथड। ये मेरा दिया हुआ नाम है, आप बोल सकते हैं इसे डायरेक्ट मेथड। तो डायरेक्ट मेथड क्या होगा बताऊंगा। और दूसरा हो जाएगा यूजिंग लूप्स, मतलब एक हो गया डायरेक्ट मेथड जिसमें हम डायरेक्टली वैल्यूज को इंसर्ट करेंगे, और दूसरा हो जाएगा लूप्स के थ्रू, कि हम लूप्स के थ्रू किस तरह उसे इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तो उसी तरह हमारा जो हम वैल्यू उठाएंगे, वैल्यू उठाना, वैल्यू उठाने को क्या लिख सकते हैं, प्रिंटिंग लिख दूं, उन वैल्यूज को प्रिंट करेंगे। वैल्यूज को जो प्रिंट करेंगे, प्रिंट करने का भी हमारा वही तरीका होता है। पहला हो गया डायरेक्ट मेथड, और हमारा दूसरा हो जाएगा, देखो मैं बेसिक कॉन्सेप्ट पर वर्क करता हूँ मैं, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा कि मैं बेसिक कॉन्सेप्ट पर वर्क करता हूँ, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है बस, और कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आपका, अगर ये वीडियो लास्ट तक देख लो, आपका कोई भी कॉन्सेप्ट होगा ना array का, वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा एकदम डायरेक्ट और यूजिंग लूप्स, ठीक है। तो अब देख लेते हैं इंसर्शन अब डायरेक्ट किस तरह होगा। अगर हम डायरेक्ट इंसर्शन की बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया प्लेसेस हैं इसकी 0 1 2 3 4, ठीक। अगर हमें फर्स्ट पोजीशन पर आईडी के अंदर कोई वैल्यू रख, प्लेस करनी है तो कॉमन सी बात है, यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर 0 रखेंगे और 0 लिखने के बाद में सिंपली यहाँ पर इक्वल टू लिख देंगे, फॉर एग्जांपल जो भी हमें आईडी रखनी है, ठीक है। तो ये वैल्यू यहाँ पर सेट हो गई है। अगर हम यहाँ पर सी आउट कराएं इसी वैल्यू को, ये हमारी प्रिंटिंग होगी डायरेक्ट मेथड की। अगर हम डायरेक्ट मेथड की प्रिंटिंग करें तो इसी तरह हमारे डायरेक्ट मेथड की प्रिंटिंग हो गई। हम इस तरह इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्रिंट करें तो देख सकते हो यहाँ पर 2 प्रिंट हो गया है, जो हमने वैल्यू दी वो हमारी प्रिंट हो गई। तो इसी तरह अगर हम यहाँ पर 1 कर दें, 1 equal to three I D, two equal to अगर मैं 5 कर दूँ, I D, two equal to अगर मैं यहाँ कर दूँ 5, उसके बाद में I D three equal to मैं कर दूँ 7, मतलब कुछ भी। लेकिन अब हम एक्स्ट्रा नहीं करेंगे क्योंकि हमने मेमोरी में से सिर्फ 4 के लिए जगह ली थी, 4 के लिए जगह ली तो उसने 4 के लिए जगह दे दी। अब हम 0 1 2 3 4 इन, 3 तक, 3 तक कर सकते हैं क्योंकि प्लेस 0 से स्टार्ट होती है, 0 1 2 3, 4 वेरिएबल्स हैं, लेकिन स्टार्टिंग 0 से होगी, 0 पोजीशन है, पोजीशंस हैं, पोजीशंस, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पर हम प्रिंट भी सिंपली कर देंगे, तो जल्दी से कर देते हैं। आईडी हम यहाँ फर्स्ट पोजीशन वाले को प्रिंट कर लेंगे और यहाँ लिख देते हैं एन डेल एंड एल, सिंपली उसी तरह ID second position and L, C out ID third position and L, C out ID fourth position. ये अभी हमारा डायरेक्ट मेथड चल रहा है। इसी चीज को मैं लूप्स के थ्रू करके दिखाऊंगा, जो आप फिर आपको मालूम पड़ेगा कि ये चीज कितनी सिंपल होगी लूप्स के थ्रू, क्यों जितने भी कोडर्स होते हैं सारे लूप्स को प्रेफर करते हैं। तो ये 2 3 5 7 0, ये 0 क्यों आ रहा है? अच्छा ये रहा फोर्थ पोजीशन, यहाँ कुछ नहीं होता तो ये गार्बेज वैल्यू दे रहा है।
ठीक, तो यहाँ पर हम रन कर लें, देखो ये रहा 2357, सिंपल है। अगर मैं यहाँ पर इंडेक्स की वैल्यू चेंज कर दूं, फॉर एग्जांपल यहाँ मैं प्रिंट करा लूँ 1 वाली वैल्यू और यहाँ प्रिंट करा लूँ 2 वाली वैल्यू, तो ये वैल्यूज चेंज हो जाएंगी। तो रन मैं किससे कर रहा हूँ, शिफ्ट और हमारा F9 से, यह रन हो गया 2537। ठीक है, तो यही चीज हो गई डायरेक्ट। अब यही चीज मैं आपको लूप्स के थ्रू करके दिखाऊंगा, लूप्स के थ्रू। तो इससे कर लेते हैं यहाँ पर कमेंट, मल्टी लाइन कमेंट के अंदर से कर लिया कमेंट, ये स्टार एंड फॉरवर्ड स्लैश, तो ये चीज़ हो गई यहाँ पर कमेंट। अब स्क्रॉल कर लेते हैं नीचे की तरफ, हमारा एरे ऊपर डिक्लेयर्ड है। अब उस एरे के अंदर हमें वैल्यूज इंसर्ट करनी है। यहाँ पर आप देख सक-, देख सकते हो हमने 0 पोजीशन ली, 1 पोजीशन ली, 2 पोजीशन ली, 3 पोजीशन ली। यहाँ कोई, कोई मतलब इंटीजर का इंक्रीमेंट हो रहा है हर बार, 0 1 2 3। इंक्रीमेंट हम किस तरह करते हैं फॉर लूप के अंदर आपको अच्छे से बताया, क्योंकि मैंने पूरा अच्छे से बताया था फॉर लूप के अंदर। तो यहाँ पर सिंपली हम अपना फोर लिख लेंगे, उसके बाद में इंट आई, स्टार्टिंग कहाँ से होनी है, 0 से, और कहाँ तक जाएगा, लेस देन 4 तक, क्योंकि देख सकते हो 0 1 2 3 लेस देन 4, क्योंकि 3 हमारा सिर्फ लेस देन 4 होता है। तो यहाँ तक की पब्लिक को जाने देना 0 से लेके और 3 तक, और हर बार इंक्रीमेंट करना है। ये रहा। तो अब हमें करना क्या है, ये देखो जो चीज़ हम ऊपर कर रहे थे वही चीज़ करनी है। क्या आईडी के अंदर वैल्यू लिखनी है, आईडी, आईडी कौन सी आईडी के अंदर, फर्स्ट टाइम पे जीरोथ आईडी के अंदर हमें वैल्यू लिखनी है, और उसके बाद दूसरी आईडी, उसके बाद दूसरी आईडी। तो ये, ये जो वैल्यू होगी हम वो हम यूजर से ले लेंगे। Cout enter the value and L, और जो भी वो वैल्यू देगा उसे करेंगे सेव। मान लो फर्स्ट टाइम पर चला तो हमें कौन सी जगह पर सेव करनी है, जीरोथ पोजीशन पर। पहले आपको समझाता हूँ, ये जीरोथ पोजीशन पर, नेक्स्ट टाइम पर चलेगा तो हमें फर्स्ट पोजीशन पर, उस नेक्स्ट टाइम पे चलेगा 2 पर, फिर 3 पर। तो ये हमारा हो गया आई, सिंपल। ये हमारा आई को डिनोट करेगा, तो यहाँ हम सिंपली लिख देंगे आई। तो अगर हम इसे रन करें यहाँ पर, तो एंटर द वैल्यू यहाँ पर 2 3 5 एंड 7। तो ये देख सकते हो यहाँ पर कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ है क्योंकि हमने अभी तक कुछ प्रिंट नहीं कराया है। तो यहाँ तक हमारा प्रोग्राम अच्छे से चल गया है। उसके बाद अब जैसे हमने, हमने इंसर्शन कराया है बिल्कुल सेम प्रोसेस के साथ उसे प्रिंट भी कर लेंगे। वही फॉर लूप लगाया, फॉर लूप लगाने के बाद हमारा आई को यूज कर लेंगे क्योंकि हमने डिक्लेयर कर दिया ऊपर, आई इक्वल टू ज़ीरो, फिर से आई की वैल्यू को ज़ीरो कर देंगे क्योंकि हमें फिर से ज़ीरो से चलाना है, क्योंकि ज़ीरो की वैल्यू उठानी है। आई की वैल्यू कहाँ तक जाएगी, लेस देन फोर तक, उसके बाद आई प्लस प्लस। तो यहाँ पर अब क्या करेंगे, हमें सिंपल यहाँ पर प्रिंट करना है। प्रिंट करने के लिए हमारा सी आउट यूज होता है। और क्या प्रिंट करना है, क्या प्रिंट करना है, हमें एरे प्रिंट करना है जिसका नाम है आईडी। आईडी प्रिंट करनी है और कौन सी पोजीशन वाली, फर्स्ट टाइम पे चलेगा तो जीरो पोजीशन की, उसके बाद वन पोजीशन की, उसके बाद टू की, उसके बाद थ्री की, ठीक है। तो ये हमारे आई को डिनोट कर रहा है, तो आई को डिनोट कर रहा है तो हमने आई लिख दिया, उसके बाद एंड एल लगा दिया, यहाँ पर हमने एंड एल लगा दिया है। तो अब अच्छे से हमें डिफरेंस हो तो उसके लिए यहाँ पर एक चीज और कर लेते हैं, सी आउट, ये सी आउट, सी आउट लिखने के बाद में यहाँ पर एक लाइन खींच देते हैं जिससे आपको अच्छे से डिफरेंस वहां पर शो हो जाएगा। रन कर लेते हैं, तो आप इसे रन करोगे, enter the value two three five and seven. तो देखो टू यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ऊपर से, उसके बाद थ्री, फिर फाइव और फिर सेवन। अगर हम इसे सही करें तो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर एंडल लगाकर, यहाँ तो एंडल लगा सकते हैं या फिर हम क्या लिख सकते हैं, backslash N, string formatting use कर सकते हैं यहाँ पर, या टू थ्री फाइव सेवन, ये रहा टू थ्री फाइव सेवन। तो आई होप गाइस आपकी, आपको एरे के अब सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी क्वेरी, अगर डाउट्स क्लियर हो गए ना तो लाइक कर दो वीडियो को, और कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके बता दो। वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, बेकार लगी, कमेंट करके बताओ। And thanks for watching guys.